Hello everyone, welcome back to Shiny Classes. First of all good evening to everyone. कैसे हैं फ्रेंड्स? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। आज आइए आपकी क्लासेस यहाँ पर होने वाली है। यहाँ पर हम आज मैथ की क्लास को पहले करेंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में आपका नेक्स्ट टॉपिक लेकर आएंगे जिसमें नेक्स्ट कुछ बातें हैं वो डिस्कस करेंगे। पहले आप लोगों से थोड़ी बातें कर लेते हैं। आप लोग कैसे हैं? बढ़िया हैं, अच्छे हैं, स्वस्थ हैं? हेल्थ का ध्यान रखिए, हेल्थ इश्यूज़ पे बहुत ज़्यादा तबीयत वगैरह नहीं ख़राब करिए, क्योंकि आज है एक मार्च। एक मार्च का मतलब इस साल का तीसरा महीना स्टार्ट हो रहा है, जहां पर आप अपने त्योहारों की तरफ और अपने एग्ज़ाम की तरफ धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। तो अपने त्यौहार को एंजॉय करने के लिए पहले से हम हर एक चीज़ को प्रिपेयर करके पढ़ के अच्छे से बैठें, ताकि हम अपने त्यौहार में कोई गड़बड़ी ना करें। रीज़न क्या है, क्योंकि आपके ये त्यौहार के बाद ही हर एक चीज़ धीरे धीरे करके क्लियर होगी। आपके कमेंट जो आ रहे हैं एग्ज़ाम को लेके, मैं उससे एक अपडेट बताना चाहती हूँ कि एग्ज़ाम के लिए परेशान ना होइए। क्या आपके सभी सिलेबस जितने भी आठों पेपर हैं वो आपने तैयार कर लिए? आपके आठ पेपर हैं, क्या आठ में से आपके सभी पेपर्स तैयार हो गए? एक ईच या एवरी पॉइंट आपको क्लियर है कि उससे संबंधित कोई भी प्रश्न बनेगा, कोई भी क्वेश्चन अराइज होगा तो आप उसको कर लेंगे? क्या इतना कॉन्फिडेंस आप में आ गया? अगर ऐसा आ गया है तब आप डेट के लिए परेशान रहिए तो जाहिर सी बात है, अदरवाइज़ क्योंकि अभी बहुत कुछ रिवीजन बाकी है और मैं भी अभी भी जो है पचास नंबर के पेपरों को बहुत नहीं टच कर रही हूँ, क्योंकि पहले छोटा वाला करवा लेती हूँ, वरना उनमें बिजी हो जाएंगे तो ये छूट जाएगा। तो आपको कई तरह के प्रैक्टिस में करवाने का प्रयास कर रही हूँ, तो पहले आप उसके लिए प्रिपेयर करिए, फिर आगे हर चीज़ को देखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। यहाँ पर है एक मार्च, जहाँ पर मैं आपको एक नया टॉपिक आज लेकर आई हूँ, जो कि है simple interest के क्वेश्चन। आपने कहा था कि मैम इंटरेस्ट वाले करवाइएगा, तो इंटरेस्ट में दो आता है, एक simple interest होता है, एक कंपाउंड इंटरेस्ट होता है। तो compound interest deled 3rd semester में है और deled 3rd semester में simple interest भी है, लेकिन आपके deled 1st semester में भी कभी-कभी पूछा जाता है। इंटरेस्ट का जो टॉपिक है वो deled 3rd semester में है। सोच लीजिए फर्स्ट में एक दो क्वेश्चन पूछा जाता है तो कितना आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आता है, लेकिन एक सामान्य विषय है और हम इंटरेस्ट के बारे में पहले से पढ़ चुके हैं, इसलिए हम कोई ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते हैं। और आपके जो पेपर में क्वेश्चंस इंटरेस्ट के बैच के आए भी हुए हैं वो सिंपल वाले, साधारण वाले आए, तो मैं भी साधारण वाले ही प्रश्न आपको यहाँ पर लेकर आई हूँ जो कि करवाऊंगी। इस तरह के मैं आपको ये क्लासेस दे रही हूँ, ये आपकी क्लासेस है। इस तरह जितना भी हो पाएगा मैं आपको और भी सारी चीज़ें करवाऊंगी ताकि आपका ये टॉपिक हो जाए। और प्रॉफिट लॉस भी आप लोगों ने बोला है वो भी हम आपको करवाएंगे, तो इसके बाद आपकी वही क्लास होगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आप जुड़े हैं Shalini Classes के साथ। मैं हूँ शालिनी, यहाँ पर स्वागत करती हूँ। अगर क्लास अच्छी लग रही है, समझ में आ रहा है, आप अभी भी ज्वाइन कर रहे हैं मेरे चैनल को, तभी भी एक महीना है एग्जाम में, आप अगर चाहेंगे तो आराम से बैठ के थोड़ी मेहनत करके आप जो है पूरी वीडियोस को देख सकते हैं। आधे आधे घंटे के वीडियोस बनाइए, थोड़ी स्पीड को फास्ट करके फटाफट देखिए। और टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे तो हर एक वीडियो की जो नोटिफिकेशन आपको लेट जा रही है यूट्यूब की तरफ से, वो आपको तुरंत वहाँ पर मिल जाएगी। आप यहाँ पर कनेक्ट होकर हर एक बच्चे के साथ सब कुछ देख पाएंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको हर एक वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिलेगा, नाम है Shalini Classes, या तो आप टेलीग्राम पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं, आपको Shaliniclasses वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो ये है simple interest के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए देखते क्या है।
देखो, बहुत एक सिंपल सा सूत्र है, उसी सूत्र पर सब कुछ बनता है। इस पे है, इसमें बहुत सारे सूत्र हैं, है तो बहुत सारे, लेकिन ये टॉपिक आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैंने इसको कोई स्पेशल पूरे सूत्र के साथ वीडियोस नहीं बनाया है। आज बस आप लोगों के कहने पर ये डिमांडिंग क्वेश्चन है, डिमांडिंग वीडियोस बन रहे हैं जिसमें आपको कुछ प्रश्न पूछे गए, हम प्रश्न करवा। simple interest का एक समान सा एक सिंपल सा सूत्र है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। ये जिसे इंग्लिश में कहते हैं S I is equal to P into R into T. ये आपको पता है कि नहीं पता है? साधारण ब्याज का यही एक सिंपल सा सूत्र है और इसी फार्मूले को आपको याद रखना है कि मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। ये आपको याद है। इनमें से कुछ वैल्यूज़ दी होगी, कुछ वैल्यूज़ नहीं दी होगी और उनको हमको फाइंड करना होगा। अगर सारी दी होगी तो हमको ऐसा ही निकालना होगा, या हो सकता है कि हमको मूलधन निकालने को भी पूछ ले, हमको दूसरे में दर निकालने को पूछ ले, समय निकालने को पूछ ले, ऐसे अलग अलग करके हमें पूछेगा। तो ये यहाँ पर साधारण ब्याज simple interest की बेसिक सी बात है जो यहाँ पर हमें सूत्र ये हमें याद रखना है। अब मैं आपको डायरेक्ट प्रश्न करवाऊंगी, इससे बहुत ज़्यादा बातें नहीं बताऊँगी क्योंकि उससे संबंधित प्रश्न नहीं आएगा, एक दो ही बनेगा, ठीक है। चलिए देखिए ये प्रश्न है, शायद आप लोगों ने इससे पहले कई बार लगाया होगा। मैं यहाँ पर क्लियर दिखा रही हूँ, क्वालिटी इंक्रीज करिए, हर एक चीज़ दिखाई देगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर पूछा जा रहा है कि 988, ठीक है, 988 की राशि, ठीक है, ये रुपए है, इतनी की राशि पर इतने रुपए, मतलब 988 पे इतनी राशि पर 18% वार्षिक दर से 5 वर्ष के अंत में कितना साधारण ब्याज होगा। यानी कि आपको simple interest निकालना है, सूत्र पर एकदम है, आपको मूलधन दिया हुआ है, आपको दर दी हुई है, आपको समय दिया हुआ है। कह रहा है कि मूलधन आपका जो है वो नौ सौ अट्ठासी रुपये है, उस पर आपको 18% वार्षिक रेट की दर से 5 वर्ष के अंत में आप अगर किसी को ब्याज दिए हैं तो कितना ब्याज आपको मिलेगा। आपने 988 रुपये दिया है, 18% के रेट से 5 वर्ष तक के लिए दिया है, और 5 वर्ष जब ख़त्म हो रहा है, महीना वो साल ख़त्म हो रहा है, तो आपको simple interest के तौर पर कितना रुपए प्राप्त होगा, कितना प्राप्त होगा, यही आपसे पूछ रहा है। तो क्या आप नहीं लगा पाएंगे? बिल्कुल लगा लेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन में ये देखा करिए कि मूलधन दिया है कि नहीं। तो मूलधन दिया है, ये वाला मूलधन दिया है, हाँ बिल्कुल। आपको दर दी है नहीं दी है, तो ये दर जो होती है इसको रेट कहते हैं, ये 18% दर है दिया, हाँ हमें दिया है। समय भी आपको 5 वर्ष दिया है, तो भैया जब आपको मूलधन भी दिया है, दर भी दिया है, समय भी दिया है, तो फिर बाकी क्या है? कुछ नहीं है, निकाल दो। सूत्र पर एकदम है और सिंपल यही लगाएंगे। आप कैसे लिखेंगे एग्जाम में, थोड़ा ये भी मेरे साथ ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपको लिखना है, आप ऐसे लिखेंगे, मूलधन को पी से कहते हैं, इस मूलधन को प्रिंसिपल एंड प्रिंसिपल कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा इंग्लिश में। तो आप क्या लिखेंगे, लिखेंगे आप मूलधन पी पी मत लिखिएगा, मूलधन लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं हो तो हम समझाने के लिए बताए हैं।
क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने S I is equal to P into R into T लिखा है, तो अभी आप कहते हैं मैम ये कहाँ से आया, इसलिए जिन्हें नहीं पता उनके लिए है। मूलधन बराबर नाइन हंड्रेड एटी एट एक, दर बराबर यहाँ पे अठारह परसेंट दिया गया है, समय बराबर पाँच वर्ष दिया गया है, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, मूलधन बराबर नाइन एटी एट है, दर बराबर अठारह परसेंट है, समय बराबर पाँच वर्ष है। simple interest का सूत्र लगाएंगे P into R into T. आप आराम से वैल्यूज़ को लिख देंगे, आप लिखेंगे nine eighty eight into eighteen into five बटा सौ। आप इसको काटेंगे, देखिए मैंने इसको क्या पहले काटा है, पाँच एक पाँच काटा, बीस पंचे सौ कट गया है, ठीक है, मतलब बीस बार में सौ कट गया तो बीस आया। फिर मैंने क्या किया है, ये जो यहाँ पर बीस आपका ये आया हुआ है, ये मैंने दो से काट दिया है, तो इसको मैंने दो से काटा है तो ये फोर नाइन फोर निकला है, ठीक है, क्योंकि दो चौक आठ, दो नौ अठारह, दो चौक आठ, फिर मैंने दो धम्मा दो धम्मा बीस काट दिया है, दस यहाँ पर बचा, यहाँ पर अठारह बचा, फिर मैंने इसको दो पंचे दस का दो नौ अठारह काट दिया, तो बचा क्या मेरे पास फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर गुणे नाइन डिवाइडेड बाई फाइव। तो जब मैंने फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर को नाइन से गुणा किया तो मेरा उत्तर निकल के आया four thousand four hundred forty six और डिवाइड बाई फाइव। तो इसको जब मैंने डिवाइड किया तो मेरा आंसर ये निकल के आया है eight eighty eight eight hundred eighty nine point something कुछ करके है, ठीक है। तो ये आपका एक सिंपल सा सूत्र है, मैंने थोड़ा इसको बैठ के अलग जगह पे सॉल्व किया, इसलिए मैंने फटाफट कम स्पेस में कर दिया था, ठीक है। तो आप देखो कि कैसे लगाए, एक बारी में बताया, समझ में आई बातें, ध्यान से करेंगे तो कर ले जाएंगे, बहुत सिंपल है, टफ की बात नहीं है, ठीक है। चलिए आगे, यहाँ तक बात क्लियर है सभी को। एक प्रश्न सिर्फ अभी तक करवाया है, सिंपल बातें पूरी बताई। अब आगे बढ़ते हैं इसी के साथ, देखते हैं दूसरा प्रश्न। देखिए कैसे, वैसे ये भी है, दूसरा वाला भी सेम उसी तरीके से। क्या कह रहा है, रुपए छः हज़ार, कितना रुपए है, अमाउंट मूलधन कितना है, छः हज़ार रुपये, ठीक है। मूल रुपए छः हज़ार पर छः परसेंट वार्षिक दर से, छः परसेंट की वार्षिक रेट से आठ माह का साधारण ब्याज ज्ञात करो, आठ महीने का साधारण ब्याज ज्ञात करो, ठीक है। थोड़ा सा आप लोगों को पक्षियों की आवाज़ आ रही होगी क्योंकि मैं बालकनी में बैठ के इसको कार्य कर रही हूँ अपना, तो आपको थोड़ी सी जो है पक्षियों की आवाज़ फ्रेंड्स आ रही होगी। कोई नहीं, पक्षी हैं, पौधे हैं बड़े बड़े, तो सब बैठे हुए हैं, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट कर लो <laughs> क्या कर सकते हैं, बेचारे बैठे हुए अब कैसे भगा दें। चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छः हज़ार रुपये पे छः परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज क्या होगा। आपको इस प्रश्न में क्या दिख रहा है कि आपको simple interest निकालना, लगाइए आप सभी, आप सभी भी लगाइए, मैंने एक बताया, एकदम बेसिक प्रश्न है, जैसे ऊपर वाला वैसे ये भी लगेगा। लगाइए फटाफट, do it fast. चलिए करिए। इस तरीके का प्रश्न हम आपको टेलीग्राम पर भेजेंगे, ठीक है, हम भेजेंगे कई सारा, आज मेहनत करेंगे आप लोगों के लिए। तो बताइए, आप लोग लगाइए फिर हम लगवाएंगे, लगाइए जल्दी।
सभी फ्रेंड्स लगाएं प्रश्न, बिल्कुल लगाएं, मेरे साथ सॉल्व कर लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। पेन कॉपी लेकर बैठिए, जितना आप सॉल्व करेंगे उतना बढ़िया है। चलिए बताते हैं, देखते हैं। जैसे ऊपर वाला प्रश्न बताया एकदम सेम वैसे मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ कि देखो कुछ नहीं दिया है आपको, छः हज़ार रुपये पे छः परसेंट के वार्षिक रेट से आठ महीने का आपको साधारण ब्याज निकाल कर बताना है कितना ब्याज होगा। तो फ्रेंड्स आप सबसे पहले देखो कि क्या क्या दिया है। जो जब आप ये पहचान करने लगोगे प्रश्न में कि हमको क्या क्या दिया है तो हम निकाल लेंगे। तो मूलधन दिया है तो आप लिखेंगे मूलधन बराबर छः हज़ार रुपये दिया है मूलधन, हाँ बिल्कुल दिया है। दर आपको दी है, हाँ दी है, कितनी दर दी है हमको, छः परसेंट की दर, वार्षिक दर हमको छः परसेंट का दिया है, ठीक है, छः परसेंट। और समय कितना दिया है, आठ महीने का दिया है। तो जब हमको तीनों चीज़ें दी हैं और हमके हमसे साधारण ब्याज simple interest पूछ रहा है तो क्या हम नहीं कर ले जाएंगे? बहुत आसानी से कर लेंगे। कुछ नहीं करना है आपको, जो सूत्र आपको दिया गया है उन्हीं सूत्रों पर ले जाकर वैल्यूज़ को आप रख दीजिए, आपके आंसर आपके हाथ में होंगे। आप सूत्र बराबर जानते हैं, आप ये सूत्र मैंने इंग्लिश में लिख दिया, आप हिंदी में लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एस आई बराबर P into R into T, P बराबर मूलधन, आर बराबर रेट, दर और समय। आप ऐसे लिख दीजिएगा, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। आप उसको लिख के ये पूरी डिटेल आपको ज़रूर देनी होगी ताकि आपको नंबर पूरा अच्छे से आपका मिल जाए। सो आपको फ्रेंड्स आपको ये कार्य अच्छे से करने के बाद ये पूरी बात वहाँ पर क्लियरली मेंशन करनी होगी, तभी आपका नंबर दो नंबर के प्रश्न में ये पूछा जाता है, आपको दो नंबर आराम से मिल जाएगा। अब कुछ नहीं करना है, जो वैल्यूज़ आपको दी गई थी उस पर रख दो। तो आप लिखोगे एस आई बराबर छः हज़ार गुणे आठ गुणे छः बटा सौ। आप जीरो जीरो ये आपको कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा क्या, साठ गुणे अड़तालीस, क्योंकि आठ छः अड़तालीस होता है, तो साठ गुणे अड़तालीस आप जब इसको गुणा करोगे तो आपका आंसर यहाँ पे दो हज़ार आठ सौ अस्सी निकल के आएगा। कितना निकल के आया, एस आई दो हज़ार आठ सौ अस्सी। आगे चलें, दो प्रश्न मैंने करवाए अभी तक। नेक्स्ट देखिए, ये प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न है, हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, आप लोग लगाने का प्रयास करिए कि किसी किस वार किसी वार्षिक वर्ष की वर्ष की ब्याज की जो दर है, रुपये आठ सौ का ब्याज दो वर्षों में तीन सौ बीस आर एस हो जाएगा। तो वो, वो किस वार्षिक वर्ष में, वो वर्ष आपसे पूछ रहा है, यानी कि आपको इसमें मूलधन दिया हुआ है, आपको इसमें जो है वो समय भी दिया हुआ है, आपको वो किस वार्षिक किस वार्षिक ब्याज की दर से आपको ये बात पूछी जा रही है, यही आपको क्लियर यहाँ पर बतानी होगी। आपको इसमें जैसे अभी तक हम लगाते आए थे उससे थोड़े से हट के चीज़ों को करना होगा, आप समझ जाएंगे। देखिए आपको जितनी आप प्रश्न अगर क्लियर समझेंगे तो आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी। रीज़न क्या है कि आपको तीनों में से जो मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ है, उनमें से कोई एक डिजिट आपको नहीं दी होगी, कोई एक चीज़ आपको फाइंड करने की। अब ये बार हर बार ज़रूरी ये नहीं है कि आपको हर बार साधारण ब्याज ही सिंपल निकालना, कभी मूलधन नहीं दिया होगा, कभी ब्याज नहीं दिया होगा, कभी समय नहीं दिया होगा। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि किस वार्षिक ब्याज की दर से, यानी कि आपको क्या पूछ रहा है, किस वार्षिक ब्याज की दर से, यानी कि आपसे दर पूछ रहा है। दर को इंग्लिश में रेट कहते हैं, आपको रेट नहीं पता है,
आपको आर एस आठ सौ का ब्याज दो वर्षों में आपको समय तो दिया गया है, आपको ये जो मूलधन था वो भी आपको दिया गया है, लेकिन आपको दर नहीं पता है और आपको ब्याज भी पता है कि तीन सौ आर एस होगा, तो वो रेट क्या होगी, किसी किस वार्षिक ब्याज की दर से रुपये आठ सौ का दो वर्षों में तीन सौ बीस रुपये हो जाएगा। ऐसा क्या वार्षिक रेट होगा, ऐसा क्या दर होगी जो आपका दो वर्षों में आठ सौ का ब्याज सिर्फ तीन सौ बीस रुपये होगा, तो वही आपको दर बतानी है। अब कैसे लिखेंगे, तो पहले आप पहचानेंगे क्या कि ये जो यहाँ पर आठ सौ रुपये दिया गया है ये आपका मूलधन दिया गया, आपका प्रिंसिपल अमाउंट दिया गया है। आपको ये जो दिया गया वर्ष जिसके साथ लिखा रहता है वो समय होता है, तो ये आपको समय दिया गया है। तीन सौ बीस आर एस आपको क्या दिया गया, ब्याज दिया गया है। क्या है ये आपका इंटरेस्ट है। अब आपको निकालना क्या, आपको आर बराबर फाइंड करना, आपको दर नहीं पता है, तो आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको एकदम पूरा फॉर्मूला ऐसे लिखना होगा, हिंदी में लिखिएगा, मैं इंग्लिश में लिख रही हूँ। एस आई बराबर P into R into T, यही आप लिख देना, ठीक है, और बटा हंड्रेड। आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे, आप आराम से हर एक चीज़ को निकाल ले जाओगे। इसके लिए क्या होता है कि हम यहाँ से आर को बाहर निकालते हैं, बाकी से चीज़ों को गुणा करके लिख देते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे देखो P into R into T ऊपर है तो ये नीचे आ जाएगा और सारी चीज़ें ऊपर चली जाएंगी, कुछ नहीं दिक्कत है, आराम से हो जाएगा। देखो क्या करेंगे, लिखेंगे दर बराबर ब्याज गुणे सौ मूलधन बटा समय, मूलधन गुणे सौ। आप देखो क्या करोगे, आप लिखोगे ब्याज कितना है आपको तीन सौ बीस, सम सौ ऐसे उतर जाएगा, मूलधन कितना है आठ सौ, समय कितना है दो वर्ष का, दो वर्ष का समय, अब आराम से सॉल्व कर दो तो ये आपका दो जीरो से दो जीरो आराम से कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर।
यहाँ तक क्लियर है। कैलकुलेशन करना देखिए, अब आपको जोड़ घटाना भाग गुणा काटना ये चीज़ें खुद सीखनी होगी तभी आपको ये आएगा। और इस तरीके से फॉर्मूला बनाना भी आपको निकालना होगा। ये उसी फॉर्मूले से निकला है जो कि simple interest का साधारण सा फॉर्मूला, उसी से हर एक बात बताई जाती है। इसमें आपका दर नहीं पता तो दर आप ऐसे निकालेंगे, कभी मूलधन नहीं पता, कभी समय नहीं पता होगा, कभी ब्याज नहीं पता होगा। तो हमेशा जो एक सिंपल सेट ऑफ जो आपका फॉर्मूला दिया है वही हर बार नहीं रहेगा, आपको फॉर्मूला एक फॉर्मूले से फॉर्मूला बनाना पड़ता है। तो ये इसी बेस पे है, वैल्यूज़ को पुट किया, इसको कट दिया, आप आराम से काटेंगे, आपका आंसर यहाँ पे आठ दूनी सोलह हो जाएगा। ये तीन सौ बीस को सोलह से भाग देंगे तो ये बीस परसेंट निकल के आएगा। तो आपका जो दर निकल के आया वो बीस परसेंट निकल के आया, ठीक है। यही आपसे प्रश्न में पूछा जा रहा था। यहाँ तक क्लियर है। चार प्रश्न मैंने अभी, तीन प्रश्न मैंने अभी तक करवाए। इसी तरीके के कई सारे प्रश्न टेलीग्राम पर भी भेज देंगे, उत्तर उसका बगल में लिखा रहेगा, सोल्यूशन आपको खुद उसका निकालना होगा और इस तरीके के कई सारे प्रैक्टिस करने होंगे। ये यूपी बोर्ड की किताब में भी दिया गया है, वो लगाइए, और जो छोटी किताबें हैं बेसिक बेसिक प्रश्न लगाइए। simple interest में है तो बहुत बड़े लेवल के प्रश्न, लेकिन आपको अपने डीएलएड के हिसाब के प्रश्न से लगाना है, ना कि बड़े के लेवल से। तो छोटी छोटी चीज़ें पूछी जाएंगी, बहुत टफ नहीं पूछी जाएंगी। तो पहले छोटे पे कमांड करिए, तब हम और टफ सेक्शन की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर। आगे चलो फोर्थ वाला पढ़ो। फोर्थ देखो क्या दिया है, बहुत सिंपल सा प्रश्न है। वह धनराशि ज्ञात करो, वह धनराशि ज्ञात करनी है आपको जिस पर
सात परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज आपको दो सौ अस्सी रुपये है और चार वर्ष की अवधि के लिए उधार दी गई है। एक बार प्रश्न कभी नहीं आता मैथ में समझ में, कम से कम दो बार पेपर ज़रूर पहले प्रश्न पढ़िएगा, उसके बाद उस सोल्यूशन में पढ़िएगा, वरना आपको वहाँ पर कट पिट करनी होगी, फिर कॉपी आपकी ख़राब लगेगी। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है पहले वो समझो। कह रहा है वो धनराशि ज्ञात करो, आपको एक अमाउंट बताना है, आपको धनराशि बतानी है जिसमें आपको सात परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज आपको दो सौ अस्सी रुपये है। तो आपको दर भी दिया गया है, आपको रेट दिया गया है कि नहीं दिया गया है प्रश्न में, बिल्कुल दिया गया है। आपको ब्याज भी बताया, मतलब आपको साधारण ब्याज एस I interest जो है वो आपको बताया गया है, आपको समय भी बताया गया, आपको टी भी पता है। आपको क्या नहीं पता, आपको मूलधन नहीं पता, यानी कि आपको प्रिंसिपल अमाउंट नहीं पता, आपको मूलधन नहीं पता है। अब आपको मूलधन निकालना है, तो आप एस I का जो साधारण सूत्र है वो आप जानते हैं, उस सूत्र से आपको मूलधन का सूत्र बनाना होगा, तब आपको सारी चीज़ सॉल्व करनी होगी। तो कैसे करेंगे, पहले तो प्रश्न पढ़ लिया, आप प्रश्न लगाइए सभी लोग खुद के आंसर्स फटाफट, तो आपको भी समझ में आएंगे। अब देखिए कैसे करना है, पहले तो आपको जितनी चीज़ें पता है उनको लिख दो, क्योंकि इस तरह कॉपी इस तरह लिखनी होगी। सिर्फ डायरेक्ट सूत्र के वैल्यूज़ को रखेंगे तो ये टीचर भी आपको दो नंबर देगा, एक ही नंबर देगा, वो भी आधा ही। तो आप आधा काम करेंगे तो नंबर भी आधा मिलेगा। इसीलिए जब भी मैथ की कॉपी लिख रहे हैं तो जितनी भी चीज़ें आपको दी गई हैं उनको एक सब कॉलम में या साइड में करके ज़रूर लिखिए, फिर सूत्र लिखिए, फिर वैल्यूज़ को रखिए, जैसे एक प्रॉपर सेट में होता है। क्योंकि मैथ में जो डीएलएड में कॉपी मैथ की चेक होती है उसमें स्टेप मार्किंग होती है, नहीं पता है तो आज सुन लो, स्टेप मार्किंग होती है, जितने स्टेप आपके सही होंगे उतना नंबर आपको मिलेगा। अगर आपने पूरे क्वेश्चन है सॉल्व किया है, आपके स्टेप्स आगे के सही हैं, बीच गड़बड़ हो गए और उतना आपका ख़राब हो गया है तो वो आपके आधे नंबर कट जाएंगे, लेकिन जितना जहाँ तक आपने सही किया आपको स्टेप मार्किंग के नंबर मिलेंगे। तो इसीलिए कहती हूँ कि शुरुआत से सही स्टेप से हर एक चीज़ को क्लियर करेंगे तो आपको सॉल्व करने में भी आसानी होगी, समझने के लिए भी सही रहेगा। तो दर आपको कितना दिया है, सात परसेंट, तो बगल में आप लिख दिए दर बराबर सात परसेंट। समय आपको कितना दिया है, चार वर्ष दिया है, तो आप लिख दिए समय बराबर चार वर्ष। साधारण ब्याज कितना दिया है, दो सौ अस्सी रुपये। मूलधन नहीं पता है तो क्वेश्चन मार्क लगाकर छोड़े, क्योंकि आपको इस प्रश्न में मूलधन ही निकालना है। तो बगल में आप लिखेंगे एस I बराबर P into R into T by, मैंने यहाँ पर लिखा, आप इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपका इंग्लिश में लिखा, आप हिंदी में लिखिएगा साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। अब आपको जो जो वैल्यू दी गई है उसी के बेस पे निकालना। अब आप यहाँ पर लिखेंगे मूलधन बराबर, क्योंकि आपको पी निकालना है, बाकी आपको सब पता है। तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा इसी सूत्र का। तो आप लिखेंगे साधारण ब्याज गुणे सौ, यहाँ पर ये इसके नीचे जाएगा, जब is equal to के is equal to के कोई चीज़ इधर जाती है तो ये हमेशा अपोजिट हो जाती है। तो देखो ये एस I ये और गुणे सौ ऊपर हो गया, बाकी सारी चीज़ें शेष नीचे हो गई। नहीं तो आप सोचोगे कैसे बन रहा है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो सूत्र आपके चेंज हो जाते हैं।
ठीक है। साधारण ब्याज कितना दिया था, 280, समय 100 ऐसे लिख दो, दर कितनी दी है 7, समय कितना दिया है 4। अब इसको क्रॉस काटो, कैलकुलेशन आनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। अब आपको काटना, टेबल से बोल रहे हैं कि आपको 20 तक की टेबल, आपको स्क्वायर रूट, ये सारी चीज़ें आपको काटनी आनी चाहिए, वरना कैलकुलेशन आपकी गलत हो जाएगी, आता आता प्रश्न आप वहाँ पर गलत करके आएंगे। तो आप देख रहे हैं आराम से काट दीजिए, बहुत अच्छा सा, कोई दिक्कत नहीं, कट जाएगा। अब इस तरीके से आपको चाहे आप इसे 4 से भी काट दोगे तो ये आपको 25 बार में कट जाएगा, और आप अगर इन दोनों को गुणा करके काटोगे, जैसे भी आप काटना चाहो अलग अलग तरीके से काट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। 2 से भी काट दोगे तो आपका दो दो चार कट जाएगा, दो पचास जो है वो 100 बार में कट जाएगा। आपका टोटल आंसर इसका जो निकल के आएगा वो 1000 रुपये निकल के आएगा। तो मूलधन जो आप निकाल रहे थे ये आपका 2800 होगा, 28 से आप इसको भाग दे दोगे। आप मत करो, मैंने तो कुछ किया नहीं, मैंने सिंपल काटोगे तो कट भी जाएगा, नहीं काटोगे तभी। मैंने ये 280 को 100 से गुणा किया है, आपका आंसर यहाँ पर निकल के आया है 28 से इसको मैंने गुणा भाग कर दिया है, तब ये 1000 आया है। आप काट दो, मूलधन आपका निकल गया, जो मूलधन आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। तो आपका सारा सूत्र हो गया, ये आपका साधारण ब्याज हो गया, मूलधन हो गया, समय हो गया, दर हो गया, तो मूलधन हमने निकाल लिया। तो इसी तरीके के बेसिक वाले जो प्रश्न है वही आएंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट से प्रश्न नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि उसका सूत्र पड़ा भी है और वो सिलेबस में नहीं, सिलेबस में फिलहाल ये भी नहीं है, लेकिन आप लोग ने कहा था इसलिए हम करवा दे रहे हैं। 5-6 प्रश्न इस तरीके के हैं। प्रैक्टिस सेट का जो मॉडल पेपर हम बनाएंगे उसमें भी आपको इंटरेस्ट के दो दो एक दो प्रश्न डेली वाले में करवा देंगे, ताकि ये भी सेक्शन से अगर प्रश्न बनता है, आज तो क्लास हो जा रही है, तो जिनको ये क्लास नहीं समझ में आ रही है, जिन बच्चों का ये है कि एक बार और रिपीट हो जाए ये सारी बातें, तो वही वीडियोस पड़ा हुआ है, आप आकर हर वीडियोस को 2 बार 3 बार देख सकते हैं। जब आपको लगे दिक्कत की नहीं दिक्कत हो रही तो आप तुरंत आइए यूट्यूब पे, सारे वीडियोस पड़े हुए बैक करके देख लीजिए, ये यूट्यूब पे फ़ायदा है आपको, ठीक है, उससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ये पांचवा प्रश्न है आज का। चलिए देखिए क्या कह रहा है, रुपये 1500 को 6% वार्षिक ब्याज की दर से 5 वर्ष के लिए उधार दिया गया है, ठीक। अवधि के अंत में मिश्र धन कितना होगा। यहाँ पर अब मैंने एक नया प्रश्न लिया है जिसमें आपको मिश्र धन निकालना है। अभी तक हम लोग मूलधन निकाल रहे थे, लेकिन अब आपको मिश्र धन निकालना है। तो यहाँ पर देखिए क्या क्या दिया गया, पहले वो क्वेश्चन को देखो। तो आपको मूलधन दिया है, कितना दिया है, 1500, ठीक। आपको दर कितनी दी है, 6%, समय कितना दिया है, 5। क्लियर। मिश्र धन आपको निकालना है, प्रिंसिपल अमाउंट आपको फाइंड करना है। ये एक नया प्रश्न है, अभी तक मैंने 4 प्रश्न जो करवाए वो एक ही पैटर्न पे थे। किसी में दर निकालना था, किसी में मूलधन निकालना था, किसी में समय निकालना था, किसी में ब्याज निकालना था, वो उसी सूत्र से बनाए हुए प्रश्न थे जो करवाए। लेकिन इस प्रश्न ये अलग है। अलग क्यों है? क्योंकि इसमें आपको मिश्र धन को फाइंड करना है। आप कैसे करोगे वो देखो।
सबसे पहले जो चीज़ दी गई वो लिख दो। तो मूलधन पंद्रह सौ रुपये दिया गया है, दर आपको छः परसेंट दी गई है, समय आपको पाँच वर्ष दिया गया, मिश्र धन नहीं पता है। तो मिश्र धन का अपना एक सूत्र होता है, वो सूत्र मैं आपको बता देती हूँ। एक टॉपिक मैं आपको और बता रही हूँ जो प्रश्न बन सकता है, ज़रूरी नहीं कि बने, अगर बनता है तो कर लेना। मिश्र धन का सूत्र होता है, ये मिश्र धन का सूत्र है, इससे संबंधित एक इमेज मैं आपको टेलीग्राम पर पहले ही दे दूंगी ताकि आपको सूत्र है और वहाँ से अपने सूत्र को कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, चाहे वो क्षेत्रफल वाले हो, पैरामीटर के हों, ठीक है, और ये आपके ये वाले हो, इंटरेस्ट वाले हो। मिश्र धन बराबर मूलधन गुणे सौ प्लस दर गुणे समय बटा सौ, ये सूत्र है, ठीक है। मिश्र धन बराबर मूलधन जो कि आपको दिया गया है गुणे सौ प्लस दर, ये भी आपको दिया गया है गुणे समय, ठीक है, बटा सौ, यही सूत्र है। ये सूत्र आपको ज़रूर याद करना पड़ेगा अगर आता है प्रश्न तो। और सूत्र अगर आपको याद है तो फॉर्मूले में वैल्यूज़ को रख दीजिए, जितनी वैल्यू दी गई आंसर आपके हाथ में आएगा। अब आपको क्या नहीं दिया गया, मिश्र धन नहीं देगा, बाकी सब कुछ मूलधन कितना है पंद्रह सौ, पंद्रह सौ लिख दो, गुणे सौ उतार दो, दर कितना है छः लिख दो, समय कितना है पाँच वर्ष, सौ प्लस छः गुणे पाँच बटा सौ, तो सौ से सौ कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर छः पंचे तीस हो जाएगा, पंद्रह सौ को तीस से गुणा करोगे तो आपको उन्नीस सौ पचास रुपये आंसर निकल गया। मिश्र धन बराबर कितना आएगा उन्नीस सौ पचास रुपये। सिंपल साधारण बेस्ट प्रश्न, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ, कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, सिंपल बातें थी। आपका ये simple interest का टॉपिक मैं करती हूँ खत्म। पांच प्रश्न मैंने आज बनाए थे, ज़्यादा प्रश्न मैंने इसलिए नहीं बनाए क्योंकि पहली बार में तो आपको समझ में नहीं आएगा बहुत सारे लोगों को। तो ये वीडियो कम से कम थ्री टाइम आप देखा करिए, जो भी और जितनी भी क्लासेस होती है उसको बिल्कुल छोड़ा मत करिए। आपको टेलीग्राम पर हर एक लिंक मिलती है तो वहाँ से ज्वाइन करके अपनी क्लास रात होने से पहले ज़रूर कंडक्ट किया करिए क्या पढ़ाया गया है, तो आप कर ले जाएंगे। आज मैंने पांच प्रश्न बनाए थे, मैं इसके बाद फिर और प्रश्न बनाऊंगी, लेकिन पहले आप पांच समझिए ताकि आपको समझ में आता है, प्रॉब्लम ना हो। क्लास अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। बीच में आज मैंने लाइक करने के लिए नहीं बोला, लाइक करिए फटाफट सभी लोग। क्लास कैसी लगी बताइएगा, मैं और प्रश्न करवाऊंगी इससे संबंधित, ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर है यहाँ तक। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon.